साथियों नमस्कार। फाइनली सत्तरवीं BPSC प्रीलिम्स के लिए हमने टॉपिक्स को पूरी सब्जेक्ट वाइज क्लासिफाई कर दिया है और टोटल 87 Topics बने हैं, जिनसे 90 to 95 percent of the questions पूछे जाते रहे हैं BPSC में। जो बहुत ही फ्रिंज टॉपिक है उसको हमने हटा दिया है। अच्छा, ये Topics आप यूपीएससी के हिसाब से या किसी अदर कमीशंस के हिसाब से इसको नहीं मेजर करेंगे। जब आप पीवाईक्यू देखेंगे, हमने एनालाइज किया है अड़तीसवीं BPSC से लेकर उनहत्तरवीं BPSC तक का, और टोटल 87 Topics हम आपको बताएंगे, जिसमें एक्सक्लूड कर दिया गया है मैथ्स और जो रीजनिंग के क्वेश्चंस आते हैं, तो आप उनको ऑफ कोर्स वो भी इंपॉर्टेंट है, उसके लिए आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे, बट बाकी के सारे सेक्शंस को हम यहाँ एक एक करके देखते हैं। देखिए, इसका सबसे ज़्यादा बेनिफिट उसी कैंडिडेट को होगा जो अपनी कॉपी में इसको एक जगह सेपरेट कॉपी बनाइए, उसमें इनको लिखिए, और इन Topics पे आपका अगर थॉरो पकड़ है तो मैं इतना दावा कर सकता हूं कि आपका प्रीलिम्स कोई रोक नहीं सकता है। बस इतने Topics पे अगर आप पकड़ बना लेते हैं तो प्रीलिम्स रुकने का सवाल ही नहीं पैदा होता है। चलिए हम एक एक टॉपिक को देखते हैं। सब्जेक्ट वाइज हमने क्लासिफाई किया है। अच्छा, आपको क्लासिफिकेशन के दौरान मैं एक डिस्क्लेमर दे दूं कि आपको लगेगा कि एक सीक्वेंस में नहीं दिखेगा टॉपिक, कि अच्छा पहले तो ये चैप्टर पढ़ना चाहिए। हमने क्लासिफाई किया है डिसेंडिंग ऑर्डर में। किस डिसेंडिंग ऑर्डर में? जो ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस है उसका मतलब कि अगर BPSC ने सपोज करो कि अगर जो लाइट चैप्टर है तो लाइट से करीब करीब 20 सवाल पूछा है अब तक, तो उसको हम सबसे ऊपर रखेंगे। तो आप समझ जाएंगे, आपको जो चैप्टर जिस तरह से पढ़ना है आप उस तरह पढ़ेंगे, बट आपको ये समझ में आ जाएगा कि हर पेपर को उसी तरह अरेंज किया गया है। जैसे फिजिक्स में अगर नंबर वन पे मैं कोई टॉपिक लिखता हूं, that means that topic is the most important topic as per BPSC का जो प्रीवियस ईयर ट्रेंड एनालिसिस है। नाउ जो BPSC है वो अब तक जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा है, मैंने देखा अड़तीसवीं से लेकर उनहत्तरवीं तक, तो हमने उसको क्लासिफाई किया लाइट एंड रेडिएशन। 19 सवाल जो है अब तक पूछ चुका है BPSC, ये आप ध्यान रखेंगे, 19 सवाल बहुत सवाल होते हैं। इसी तरह अगर दूसरा चैप्टर देखेंगे तो एक है चैप्टर जिसमें यूनिट्स है या कौन सा इंस्ट्रूमेंट से हम क्या मेजर करते हैं, तो जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं आप लिखते चले मेरे साथ, और एक एनर्जी कन्वर्जन है, ठीक है। तो ये भी चैप्टर से करीब करीब तेरह सवाल अब तक पूछे जा चुके हैं। उसके बाद सोलर सिस्टम से है, तो सोलर सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है और खासकर जो सैटेलाइट्स हैं और ये करंट अफेयर्स के जो सैटेलाइट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। हीट पे पूछा गया है सवाल, ऊष्मा हिंदी में कहते हैं। इलेक्ट्रिसिटी पे उसके बाद ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस में इलेक्ट्रिसिटी है। हमने एक वीडियो नोबेल प्राइज पे डाला था कि इस बार के जो, जो छह फील्ड है जिनमें नोबेल प्राइज मिला है, तो साइंस में खासकर नोबेल प्राइज खूब पूछा जाता रहा है। और मैंने आपको बताया था कि लिटरेचर और पीस, जैसे निहान हिडांक्यो मैंने बताया था ना, पीस में मिला है इस बार का। और लिटरेचर में एक कोड मैंने दिया था आपको, हांगकांग याद रखेंगे, हांगकांग, तो हान कांग को मिला है जो दक्षिण कोरिया की हैं, और उनका एक किताब का भी मैंने नाम बताया था द वेजिटेरियन। तो आप इस तरह से चीजों को जरूर याद रखेंगे। उसके बाद हम चलते हैं, नोबेल प्राइज हो गया। उसके बाद जो सवाल पूछा है वो वेट, मास, और एक सवाल इवन 69 में भी आप देखेंगे ये बहुत पूछा जाता रहा है कि कौन सा वेक्टर क्वांटिटी है और निम्न में से कौन सा स्केलर क्वांटिटी है। और उसके बाद है साउंड, ठीक है। तो फिजिक्स के मोस्टली इन्हीं चैप्टर्स से सवाल पूछे जाते रहे हैं, आप इनको प्लीज नोट डाउन कर लीजिए। केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री में सबसे ज्यादा सवाल पूछे गए हैं एसिड्स, बेस और इसी में पीएच वैल्यू निकालने का, और करीब करीब 25 सवाल पूछे गए हैं। और इसमें से भी सबसे ज्यादा जो सवाल बना है वो बना है एसिड से, मतलब मोर देन 60 टू 70% ऑफ इस चैप्टर का केवल एसिड से सवाल बना है। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि कहीं भी अगर कोई सल्फ्यूरिक एसिड है, मतलब कोई भी एसिड के बारे में अगर कुछ भी मिलता है तो आप, इसका मतलब है कि आप बहुत उसको ध्यान से देखेंगे, ठीक है। मेटल्स, ओर्स, सेमीकंडक्टर्स, इनसे भी सवाल बने हैं और अच्छे मात्रा में सवाल बने हैं, करीब करीब 22 एलॉयज। संख्या मैं बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करूंगा, आप समझ जाएंगे कि ये ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस में है। प्रदूषण भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है BPSC के लिए, और प्रदूषण के साथ मैं गैसेस दे देता हूं, जैसे मान लीजिए कार्बन मोनोऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ग्रीन हाउस गैसेस हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अलग से एक मैं लिख देता हूं टॉपिक कार्बन एंड CO2, ये इस पे कुछ ज्यादा ही आप फोकस करेंगे। एटम्स, मॉलिक्यूल्स और एक पानी है, तो पानी से भी वाटर एच टू ओ, इससे भी बहुत सवाल बने हैं। अगला है सोप्स एंड डिटर्जेंट्स, इससे कुछ सवाल बने हैं।
और ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस में केमिस्ट्री का हमारा आखिरी है, जिससे खूब सवाल बनने की संभावनाएं हैं। प्लास्टिक, इसी में कुछ मिसलेनियस है बेसिकली, आइसोटोप से कुछ सवाल पूछे गए हैं। और एक जैसे कपूर होता है ना, कैम्फर, तो सब्लिमेशन प्रोसेस होता है कि डायरेक्टली सॉलिड से गैस में बदल जाना, तो वो है, ठीक है। बायोलॉजी में हम बढ़ते हैं तो बायोलॉजी में मैंने देखा कि सबसे ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं विटामिन से, जैसे vitamin A B C D E K H, इस तरह के जो विटामिन है, या कौन सा रोग होता है किस विटामिन की कमी से, वो पूछा गया है। दूसरे नंबर पे है एवोल्यूशन एंड बायोडाइवर्सिटी, यानी कि एक और बात मैं आपको बता दूं, 69 BPSC का पेपर देखेंगे तो नेशनल पार्क्स और जो बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं उनसे भी सवाल पूछा गया, और स्पीसीज पे भी फोकस था, जैसे गैंगेटिक डॉल्फिन के बारे में सवाल पूछ दिया, बायोस्फीयर रिजर्व में गल्फ ऑफ मन्नार के बारे में 69 में क्वेश्चन पूछा, नेशनल पार्क में नतांगकी जो नेशनल पार्क है उसके बारे में सवाल पूछा। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, हम करंट अफेयर्स में भी उस टॉपिक को लिस्ट करेंगे। बीमारियों पे बहुत फोकस है BPSC का, डिजीजेज स्पेशली जो एड्स है, मैं देख रहा हूं कि एड्स पे बहुत सवाल है, तो अगर कुछ भी न्यूज आपको एड्स से रिलेटेड मिलता है तो आप उसको जरूर फोकस करेंगे। हार्मोन्स पर बहुत ज़्यादा फोकस है, हार्मोन्स, और हार्मोन्स में भी सबसे ज़्यादा मैंने सवाल देखा इंसुलिन पे बहुत ज़्यादा फोकस था। इंसुलिन, डायबिटीज़ हो भी तो रहा है, इतने लोगों को डायबिटीज़ हो रहा है तो इसलिए फोकस है। एंजाइम्स, एक डायबिटीज़ है और एक प्री डायबिटिक स्टेज है, तो जितने ज़्यादा लोगों को, जितने लोगों को अभी भारत में डायबिटीज़ है उससे ज़्यादा लोगों को प्री डायबिटिक जो स्टेज पे लोग खड़े हैं। जैसे अगर 140 या 150 के लेवल पर जाकर आप डायबिटिक हो जाते हैं तो बहुत सारे लोगों को देखेंगे कि 138, 137 पे लटके हुए हैं, तो वो स्थिति ठीक नहीं है, थोड़ा सा हेल्थ पे ध्यान देना जरूरी है। फिट इंडिया कैंपेन भी उसी के लिए है। उसके बाद फोटोसिंथेसिस है, प्रकाश संश्लेषण पे आप फोकस करेंगे इसकी डिफरेंट स्टेज पे, ठीक है। प्लांट के प्रोडक्ट्स पे कुछ क्वेश्चंस बनाए गए हैं, रूट्स वगैरह भी इसी में आप नोट कर लेंगे। एक चैप्टर ब्लड, हालांकि हम ह्यूमन फिजियोलॉजी एक अलग से लिखेंगे, बट ह्यूमन फिजियोलॉजी में ब्लड पे ज़्यादा फोकस है। और ग्रीन हाउस गैसेस है, जैसे मैंने गैसेस तो लिख दिया बट ग्रीन हाउस गैसेस पे कुछ सवाल पूछे गए हैं। जेनेटिक्स, मेंडल आपको याद होंगे, and DNA double helix model पूछता है खासकर वाटसन एंड क्रिक का। सेल पे क्वेश्चन है, लेकिन सेल पे स्पेशली सेल पे माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में पूछा है, ठीक है।
एनर्जी याद होगा आपको। ओके, ह्यूमन फिजियोलॉजी थोड़ा सा देख लेंगे, इस पे बहुत, चूंकि इसी के अंतर्गत बहुत सारे आ गए, जैसे मान लो, मान लो हार्मोन्स के बारे में हमने बात कर लिया या फिर ब्लड के बारे में बात कर लिया, तो जिन पे सवाल मिले हमने उसी को ह्यूमन फिजियोलॉजी को सरसरी निगाह से देख लेंगे, क्योंकि अब तक नहीं पूछा इसका मतलब ये भी नहीं है कि अब नहीं पूछेगा, तो आप उसको देख लेंगे। अच्छा, सिक्सटी नाइन्थ BPSC से एक ट्रेंड आपको देखा होगा कि जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं उन पे फोकस है, जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं उन पे फोकस है, तो साइंस एंड टेक पे आप फोकस करेंगे। जैसे 69 में मैंने देखा कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स के बारे में पूछा, एज कंप्यूटिंग के बारे में पूछा, कंप्यूटर की जो लैंग्वेजेज हैं उनके बारे में सवाल पूछा, वैक्सीन्स के बारे में सवाल पूछा, एमआरएनए पे आपको पता है कि उस समय का जो नोबेल मिला था मेडिसिन का, वो मिला था, और इस बार भी एमआरएनए चर्चा में है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस बार माइक्रो आरएनए चर्चा में है और एमआरएनए दोनों चर्चा में है, क्योंकि मेडिसिन का नोबेल जो पुरस्कार है वो इसी क्षेत्र में दिया गया है, तो आप इसको देख लेंगे। एक रिन्यूएबल एनर्जी को आप देख लेंगे, खासकर ये करंट अफेयर्स में, जैसे नेट मीटरिंग पे यूपीएससी ने भी 2016 में पूछा और हमने देखा कि सिक्सटी नाइन्थ में भी नेट मीटरिंग शब्द किससे संबंधित है, इस तरह डायरेक्ट सवाल आ जाता है, तो ये आप देख लेंगे। ओके, ये एक्सप्लेनेटरी वीडियो नहीं है, हम सिर्फ Topic listing कर रहे हैं, साथ साथ की जो भी इंफॉर्मेशन है हम बोलते चल रहे हैं। ओके, नाउ अगर हम हमने साइंस को देख लिया एंड साइंस एंड टेक को, पॉलिटी को देखें, कोई ऐसा साल नहीं है जिसमें मैं देखूं कि संसद से सवाल ना पूछा गया हो। हर साल पार्लियामेंट से सवाल पूछा ही जाता है। इवन 69 में भी देखेंगे तो स्पीकर के बारे में सवाल पूछा गया है। तो कोई ऐसा सवाल नहीं, साल नहीं है जिस साल ना पूछा जाए। फिर एग्जीक्यूटिव जो है इससे सवाल पूछा गया है, और जब कर रहे हैं तो ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस में तो नहीं है, बट साथ में ही मैं इन, इनको भी लिख दे रहा हूं, जुडिशरी को। ये जो थ्री पिलर्स है ना स्टेट का, ये आप जरूर कर लेंगे। जैसे 69 में आपने देखा होगा कि जुडिशरी पे भी सवाल पूछा गया और वो कल मल्टीपल स्टेटमेंट बेस्ड सवाल पूछा गया, तो कलेजियम सिस्टम पे सवाल था, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया। पंचायती राज सिस्टम पे बहुत फोकस रहता है BPSC का, साथ में आप अर्बन लोकल बॉडीज करेंगे। नागरिकता, सिटीजनशिप, चूंकि स्टेट का एग्जाम है तो स्टेट जो गवर्नमेंट की प्रोविजंस हैं, जैसे कि लेजिस्लेटिव काउंसिल हो गई, गवर्नर का प्रोविजन हो गया, तो आप इनको जरूर कर लेंगे। साथ में जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट है, इसको आप चाहें तो हिस्ट्री वाले सेक्शन में कर सकते हैं, जैसे 7073 का जो एक्ट हुआ था रेगुलेटिंग एक्ट, या पिट्स इंडिया एक्ट है, या इंडियन काउंसिल एक्ट है, इस तरह की चीज़ों को आप देखेंगे। उसके बाद आप एक कॉमन सा बहुत सवाल तो नहीं बना है, लेकिन हाँ पिछली बार जैसे 69 में ही डीपीएसपी पे सवाल बना, तो प्रियम्बल, फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी और एफडी, ये कई चैप्टर्स लगेंगे, बट इनके सिर्फ प्रोविजंस को आपको देखना है। जैसे प्रियम्बल छोटा सा चैप्टर है तो इसको कई बार तो मैंने ही पढ़ाया है, तो आप वो देख लेंगे। संविधान में जो अमेंडमेंट है उसको देख लेंगे, क्योंकि अमेंडमेंट का आपने देखा होगा कि पिछली बार ही फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के बारे में कई सारा सवाल पूछा गया, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा जो सोर्सेस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है कि कहाँ से हमने कौन सी चीज़ ली है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इमरजेंसी प्रोविजन, जैसे कि इवन 69 में भी आप देखेंगे तो आर्टिकल 360 के बारे में सवाल पूछा फाइनेंशियल इमरजेंसी पे, तो ये इंपॉर्टेंट है। मैं मानकर चलता हूं कि इस बार आ, उसके पहले आप एक और चीज़ देख लेंगे। मैं चाहता हूं कि आर्टिकल्स केवल इनका देख लेंगे, मिलान करने वाला, शेड्यूल्स, पार्ट्स, जैसे संविधान का 25 भाग है तो बस देख लीजिएगा किस भाग में क्या है। शेड्यूल 12 है तो 12 शेड्यूल में किस में क्या है। आर्टिकल्स देख लीजिएगा, और सारे आर्टिकल्स देखने का जरूरत नहीं है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। और मैं कोशिश करूंगा कि इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का एक लिस्टिंग जैसे 1 से 100 तक का एक बार में बना दें, इस तरह से करके सारे आर्टिकल्स को एक अलग से मैं टॉपिक इस बार लिख दे रहा हूं, वो है इलेक्शन। देखिए साल 2024 में जितने चुनाव हुए हैं, इतना लग पिछले कई दशकों में देखेंगे तो इतने चुनाव नहीं हुए। और मेजर जो कंट्रीज हैं, मतलब वर्ल्ड का 60% से ज़्यादा आबादी जो है इस साल वोट कर रहा है। इवन अमेरिका में अभी आप देखेंगे तो आज कितना तारीख हो गया, 30 तारीख हो गया, 5 तारीख को, ठीक 5 दिनों के बाद, 31 का महीना है, 5 तारीख को, 5 नवंबर को अमेरिका में चुनाव है। इंडिया में चुनाव हुआ, रसिया में हुआ, अपना पड़ोसी देश पाकिस्तान में हुआ, अपना पड़ोसी देश बांग्लादेश में चुनाव हुआ, श्रीलंका में चुनाव हुआ। तो ये जो वर्ष है ना, ब्रिटेन में चुनाव हुआ, यह वर्ष बहुत ज़्यादा चुनावों का वर्ष है। तो इलेक्शन पे अगर कोई क्वेश्चन बने तो इससे आश्चर्य नहीं होना है, नेशनल लेवल पर भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी। जहां तक इकोनॉमी का प्रश्न है, मैंने देखा कि यूपीएससी में भी और Bihar में भी कृषि पे बहुत ज़्यादा फोकस है, और Bihar की कृषि पे भी आप देखिए, जो भी टॉपिक अगर लगे कि Bihar से भी इंपॉर्टेंट है तो आप उसको कर लेंगे, ठीक है। बजट, हमने बजट का वीडियो प्रोवाइड कर भी दिया है और पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिया है अपने Telegram पे, तो आप उसको वहां से देख लेंगे, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है बजट का, बजट एंड इकोनॉमिक सर्वे, तो बजट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और उसके बाद स्कीम्स पे बहुत सारे सवाल हैं।
जैसे कि आपने देखा होगा पिछली बार ही पूछा कि पीएलआई के बारे में, फिर पूछा स्वामित्व स्कीम के बारे में, तो दो स्कीम तो सीधे सीधे यहीं पे दिख रहे हैं नेशनल लेवल पे। उसके बाद है नेशनल इनकम, इसको पढ़ लेंगे। फिर आरबीआई से रिलेटेड चीज़ों को पढ़ लेंगे, जैसे मनी एंड बैंकिंग, फिर उद्योग, इंडस्ट्री, और एक्सटर्नल सेक्टर को आपको करना होगा, एक्सटर्नल सेक्टर। जैसे इसमें क्या हो जाएगा, आप पहले डब्ल्यूटीओ था, पहले गैट था, फिर डब्ल्यूटीओ हो गया उरुग्वे राउंड के बाद। फॉरेन जो फॉरेक्स रिजर्व है इंडिया का, जैसे हम चौथे नंबर पे है ना, एक नंबर पे चाइना है, दो पे जापान है, तीन पे स्विट्जरलैंड है, हम चौथे नंबर पे हैं। रूल्स ऑफ ओरिजिन पे सवाल पूछा, एफडीआई पे सवाल बनता है, इस पे सवाल बनते ही बनते हैं, तो इन सब टॉपिक्स को देख लेंगे। एक टर्म्स होता है, करंट में भी आप इसको ले सकते हैं या इसमें हो सकते हैं। तो जैसे पूछ दिया कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी पे, जैसे पूछ दिया कि स्टैगफ्लेशन पे, तो इन टर्म्स का क्लैरिटी आपके पास होना चाहिए। Repo rate, reverse repo rate, ये सब चीजें क्या होती हैं। इतिहास देखेंगे तो इतिहास का तीन पार्ट है। अगर हम एंशिएंट देखिए, इतिहास में जो आपका फोकस होना चाहिए वो होना चाहिए पर्सनालिटीज, इवेंट्स और इशूज। पूरा इतिहास इसी के अराउंड घूमेगा। अगर हम Topic listing की बात करें तो बुद्धिज्म एंड जैनिज्म बनते ही बनते हैं सवाल। एंशिएंट को पहले मैं क्लासिफाई कर दे रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपने देखा इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी हड़प्पा पे सवाल बनते ही हैं। जैसे पूछा पिछली बारी कि घो-, मतलब घोड़े के बारे में पूछा था कि कौन सा हड़प्पा काल में नहीं था। फिर मौर्य और थोड़े से सवाल जो किंग वगैरह हैं पोस्ट मौर्य पे पूछ लेता है, तो किंग वगैरह को आप देख लेंगे। ओके, गुप्ता और हर्षा पे भी एक दो सवाल पूछा है तो आप उसको भी देख सकते हैं। दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत में मैंने देखा कि सबसे ज्यादा पूछा है सवाल स्लेव डायनेस्टी पे, फिर पूछा है खिलजी डायनेस्टी पे, और उसके बाद पूछा है तुगलक पे। ठीक है, तुगलक में फिरोज शाह तुगलक और एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक, इन पे सबसे ज्यादा फोकस है। अगर हम मुगल काल की बात करें तो मुगल काल में सबसे ज्यादा फोकस अगर राजा महाराजा पे बात करते हैं तो अकबर पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन है, फिर शाहजहां पे और फिर जहांगीर पे। ठीक है, फिर विजयनगर और बहमनी एम्पायर पे भी, विजयनगर और बहमनी कंटेम्प्ररी हैं तो इन पे भी सवाल बनते रहे हैं। अच्छा, ट्रैवलर्स को आप जरूर कर लेंगे, जो भी जैसे मान लीजिए कि मोरक्को से इब्न बतूता आता है, रिहला लिखता है, तो इस तरह के ट्रैवलर्स को आप जरूर देख लेंगे।
फिर यहाँ भी आप चाहें तो यहाँ पे भी ट्रेवलर्स इंक्लूड हो जाएंगे। बुक्स एंड ऑथर्स तो बहुत पूछता है, बुक्स एंड ऑथर्स इवन मैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप वीवीआई में कर लें, क्योंकि इवन 69 BPSC में ही मैं देखता हूँ दो सवाल पूछा गया बुक्स एंड ऑथर्स से। एक तो पूछा कि नीति सार के लेखक कौन है, और एक और पूछा था फुतुहात ए आलमगिरी। रिसेंट का मैं एग्जाम्पल दे दे रहा हूं ताकि आपको पता चले कि ट्रेंड क्या है, ठीक है। तो ये एंशिएंट और मिडीवियल का हमारा हो गया। इसके बाद अगर हम बढ़ें मॉडर्न में, तो मॉडर्न में देखिए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो है एक फेज ही हमने बांटा है, गांधीयन फेज। तो इसमें जो भी गांधी चंपारण सत्याग्रह है, क्विट इंडिया मूवमेंट है, सीडीएम है, एनसीएम है, इनके बारे में आप पढ़ेंगे। कांग्रेस के बारे में सवाल आता है और कांग्रेस का खासकर उसका जो सेशन वगैरह है, या कांग्रेस ने कौन से काम किए, कांग्रेस का इस्टेब्लिशमेंट कैसे हुआ, और मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट फेज से सवाल पूछे जाते हैं, इसको कर लेंगे। पीजेंट मूवमेंट और ट्राइबल मूवमेंट, इन पे सवाल है। वर्किंग क्लास के मूवमेंट पे बहुत सवाल नहीं दिखा मुझे। ओके, इसके बाद रेवोल्यूशनरी जो अपने नेशनलिस्ट हुए, जैसे भगत सिंह जी, खुदीराम बोस, इन लोगों से, सचिंद्रनाथ सान्याल, तो इन लोगों से बहुत सवाल दिखे मुझे। ब्रिटिशर्स जो है वो कैसे एक्सपैंड किए और उनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज क्या थी, इस पे सवाल मिला, ठीक है। इसके अलावा सोशियो रिलीजियस जो रिफॉर्म मूवमेंट्स हैं, जैसे राजा राम मोहन राय का है, ठीक है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी हैं, तो इस तरह के आप सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स को देख लेंगे। साथ में एजुकेशन पे बहुत सवाल है, जैसे वर्नाक्यूलर जो प्रेस एक्ट है एंड न्यूज़पेपर्स, जर्नल्स, इस तरह की चीज़ों को आप इंक्लूड कर लेंगे। तो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पे पिछले ही साल सवाल पूछा गया था। और गवर्नर जनरल्स एंड वायसराय के कार्यकाल के दौरान कौन सा काम हुआ, ये भी पूछा है। आगे हम ज्योग्राफी में देखें तो देखिए जनगणना बहुत इंपॉर्टेंट है, 2025 में जनगणना होने भी जा रही है, लेकिन अब तक जो हुआ है वही देखेंगे। एक तो इंडिया का देख लेंगे और दूसरा Bihar का। Bihar का मैंने कहा ना, जहां भी आपको रेफरेंस दिखे आप Bihar का समझ जाएंगे। ओके, उसके बाद मैंने देखा कि क्वेश्चन पूछा है आइलैंड से, जैसे मान लीजिए डिस्प्यूटेड आइलैंड है, सेंकाकू आइलैंड है, तो जापान और चाइना का है डिस्प्यूट। तो इसी तरह से अगालेगा आइलैंड है, या अभी सागोस जो आर्चिपेलागो है तो वो चर्चा में था, तो आप उसको देख लेंगे। आइलैंड्स हो गए, डेजर्ट्स हो गए, लेक्स, मिलान करने को बेसिकली इनको देता है। फिर बहुत सारे मिनरल्स इवन Bihar का भी और नेशनल लेवल पे पूछा गया है। माउंटेन्स के बारे में पूछे गए हैं, प्लेट्यूज के बारे में पूछा गया है सवाल, पासेस के बारे में है, ठीक है। नदियों के बारे में तो Bihar की भी नदियों के बारे में बहुत सारे सवाल हैं, रिवर्स हैं और बहुत सारे डैम्स के बारे में सवाल पूछा गया वर्ल्ड लेवल पे भी, जैसे मान लीजिए कजनी डैम है। जलवायु क्लाइमेट पे सवाल है, मृदा मिट्टी पे सवाल है और कुछ मिसलेनियस है जैसे कि कैपिटल्स वगैरह पूछ दिया है। बाकी जो इंपॉर्टेंट थीम्स है, मान लीजिए जैसे डिजास्टर वगैरह पूछ दिया है कहीं कहीं, जैसे हीट वेव्स के बारे में पूछ दिया, तो ये सब आप देख लेंगे। Bihar का वैसे मैंने Topic listing दे दिया है कि इस जो छोटे छोटे चैप्टर्स को करके मैंने ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस में मैं सजा दे रहा हूं कि सबसे ज़्यादा जो Bihar से सवाल पूछा जाता है वो इतिहास से। जैसे अगर मॉडर्न हिस्ट्री की मैं बात करूं तो 1857 की रिवोल्ट से पूछ दिया, 1917 का जो गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह था, या राजेंद्र प्रसाद जी हैं, श्री कृष्ण सिंह जी हैं, या फिर जेपी जयप्रकाश नारायण जी हैं, तो इन लोगों से, या कोई मान लीजिए जर्नल है Bihar में छपता है तो उसके बारे में है, ठीक है, तो इस तरह की है। ओके, ज्योग्राफी दूसरा नंबर पे है, ज्योग्राफी जिससे सवाल पूछे गए हैं। तो ज्योग्राफी को आप जैसे अभी मैंने बताया ना कि जैसे Bihar का सेंसस हो गया तो सबसे ज़्यादा जो सेक्स रेशियो है वो गोपालगंज का है, तो इस तरह से पूछ लेता है। सबसे कम मुंगेर का है। मैपिंग सेक्शन आप कर लेंगे साथ में, जैसे मैंने रिवर्स चैप्टर पढ़ा दिया है, आप इसको देख लेंगे। ट्राइब्स को अभी मैं लेक्चर अपलोड करूंगा, जिला वाइज अभी मैं लेक्चर अपलोड करूंगा, तो पूरा Bihar का करंट और ये तो आप यहीं से देख सकते हैं। फिर Bihar का करंट अपने IAS PCS factory पे ही आप देख सकते हैं, ठीक है, ये पूरा आप सेक्शन यहीं से देख सकते हैं, IAS PCS factory में लिख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद Bihar का बजट एंड इको सर्वे भी हम कराएंगे, एक वीडियो में ख़त्म कर देंगे, एक वीडियो बजट का और एक वीडियो होगा इकोनॉमिक सर्वे का। और Bihar polity already we have done, पूरे Bihar पॉलिटी को करीब करीब 38 मिनट का वीडियो है और उसको हमने ख़त्म कर दिया है। नाउ हमारा जो आखिरी टॉपिक है वो है करंट अफेयर्स। अगेन रिपीटेशन है बट लिखना पड़ेगा क्योंकि करंट के बहुत सारे जो पॉलिसीज़ हैं और स्कीम्स हैं इनसे सवाल बनते हैं। जैसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी पे ही सवाल सिक्सटी नाइन्थ में पूछा, और अगर स्कीम्स की बात करें तो नेशनल लेवल पे भी आप देख लेंगे और Bihar के भी लेवल पे देखेंगे तो नेशनल लेवल पे ही देखेंगे तो 66 BPSC में पूछा है कुसुम के बारे में, सिक्सटी फोर्थ में पूछ दिया है मनरेगा के बारे में, 69 में पूछा है पीएलआई स्वामित्व के बारे में, तो ये आप देख लेंगे। Bihar से ही देखेंगे तो सतत जीविकोपार्जन योजना के बारे में पूछ दिया है, ठीक है, तो ये हमारा हो गया।
ओके, दूसरा हमारा स्पोर्ट्स है, बहुत सवाल तीन से पांच सवाल तक पूछ लिया जाते हैं। जैसे टेनिस के कोर्ट के बारे में पूछ दिया इस बार, जैसे ओलंपिक है, पैरा ओलंपिक है, कॉमनवेल्थ गेम्स हैं, वेन्यूज हैं इनके, या विमेन से रिलेटेड अगर कोई गेम है उसके बारे में, तो ये सब आप देख लेंगे। तीसरा जो प्राइज किसको मिलता है, मेडल्स मिलते हैं, नोबेल प्राइज है, ये सब देख लेंगे। समिट्स एंड कॉन्फ्रेंस, बहुत सवाल, मतलब कई बार तीन से पांच सवाल पूछ लिए जाते हैं समिट्स एंड कॉन्फ्रेंसेस से। जैसे 69 में ही देखा आपने जी ट्वेंटी पूछा, सिक्स तो जी ट्वेंटी के बारे में पूछ लिया। सिक्सटी सेवेंथ में तो सिर्फ यही पूछा था कि जी ट्वेंटी का कहाँ होगा। नैम के बारे में पूछ लिया, जैसे इस बार युगांडा के कंपाला में हुआ था। जी सेवन जो है वो इटली में हुआ, तो इसके बारे में पूछ सकता है, ठीक है। और डेज एंड थीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे सवाल पूछ लिए जाते हैं। जैसे अगर 69 की ही बात करूं तो उसमें क्या पूछा था, डेफ एक्सपो 2022 का थीम पाथ टू प्राइड, तो इस तरह से ये पूछ लिए जाते हैं। बुक्स एंड ऑथर्स, जैसे आपने इतिहास में देखा, तो अभी जो बुक्स एंड ऑथर्स अगर कोई लिखे जाते हैं तो उनको आप देख सकते हैं। जो एक्सरसाइजेज होती हैं, मिलिट्री एक्सरसाइज, नेवल एक्सरसाइज, आप इनको देख लेंगे। एयरफोर्स का एक्सरसाइज या कई सारे फोर्सेस का एक्सरसाइज, जॉइंट एक्सरसाइज, आप इनको देख लेंगे। फिर मैंने देखा कि यूपीएससी की तरह BPSC भी अब डिफेंस से रिलेटेड, डिफेंस रिलेटेड न्यूज़ पूछने लगा है। एंड न्यूक्लियर रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ आती है तो आप इनको प्रायोरिटी देख देकर देखेंगे। रिपोर्ट्स एंड इंडिसेस पे भी BPSC सवाल पूछने लगा है। जैसे 69 की ही बात करूं तो उसमें क्या पूछा गया था, global gender gap report WEF का। तो हो सकता है कि पूछ दे कि इस बार भाई हमारी रैंकिंग क्या रही, या ग्लोबल हंगर इंडेक्स बहुत ज़्यादा चर्चा में था तो कि कौन जारी करता है, किस देश की वो संस्थाएं हैं, क्यों भारत का रैंक जो है वो इतना पीछे रह गया है, क्यों हमारा स्कोर 27.3 इतना कम रह गया, क्यों हम बहुत ही गंभीर वाली श्रेणी में आ गए हैं। तो ये सब डेटा बस याद रखना है, मेंस में इसको ये इसका यूज कर सकते हैं। ओके, उसके बाद मैं देखता हूँ कि इन्वायरमेंट से रिलेटेड कुछ, जैसे नेशनल पार्क्स, जैसे मैंने बताया ना कि अभी पूछा नतांकी नेशनल पार्क के बारे में, इसी तरह बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में पूछ चुका है कि गल्फ ऑफ मन्नार के बारे में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज देख लेंगे आप। फिर स्पीसीज पे भी फोकस है, स्पीसीज जैसे कि जो गैंगेटिक डॉल्फिन है तो गैंगेटिक डॉल्फिन के बारे में पूछ लिया। हो सकता है कि अगली बार जो है वो ग्रेट इंडियन बस्टार्ड के बारे में पूछ ले, या टाइगर पे यूपीएससी का बहुत फोकस रहता है तो टाइगर के बारे में पूछ लिया जाए, तो आप इसको देख लेंगे। फाइनली एक मिसलेनियस होता है, क्योंकि कुछ कुछ ऐसे टॉपिक्स बन जाते हैं। जैसे मिसलेनियस में अगर आप देखेंगे तो जैसे एक, एक बार पूछ लिया है मोदी जी ने कोई मंत्रा दिया है तो उसके बारे में पूछ लिया।
अभी मैंने ज्योग्राफी में बताया कि कुछ कैपिटल्स का नाम, जैसे अर्जेंटीना का कैपिटल पूछ लिया, कोई ट्राइब अगर चर्चा में है तो उस ट्राइब के बारे में पूछ लिया, जीआई के बारे में, जीआई टैग्स के बारे में कुछ पूछ लिया, या पूछा 69 में ही कि एचएमएक्स का फुल फॉर्म बताइए, या एक यहाँ पे ही लिख देता हूँ यूनेस्को का कौन कौन सा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में है या वर्ल्ड हेरिटेज साइट में नहीं है, ये पूछ लेता है। तो साथियों हमने फाइनली ये आपके पास टोटल Topic listing हमने कर दिया है और अगर आप इन टॉपिक्स को ठीक ढंग से पढ़ाई करते हैं तो मुझे लगता है प्रीलिम्स अब आपके लिए केक वॉक होना चाहिए। धन्यवाद।